सुरभि दिखने में सांवली थी लेकिन सुंदर भी थी। सुरभि की माँ ने सुरभि को काफी नाजों से पाला था और उसे कोई भी काम नहीं करने देती थी। ऐसे ही एक दिन सुरभि रसोई में जाती है और खुद ही गैस जलाकर खाना बनाने लग जाती है। तभी वहाँ उसकी माँ अनीता आ जाती है और सुरभि को गैस के पास देखकर तुरंत पहले सुरभि को दूर करती है और कहती है।
सुरभि बेटा, ये क्या है? तू गैस के पास क्या कर रही है? अभी कुछ हो जाता तो? तुझे पता है ना, मेरा इस दुनिया में तेरे अलावा कोई नहीं है। तुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत है तो मुझे बताया कर।
अरे माँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कुछ ज़्यादा ही डर रही हो। अरे मैं तो बस ऐसे ही अपने लिए आज कॉफ़ी बना रही थी, और वैसे भी चाय कॉफ़ी तो आनी ही चाहिए ना, बेसिक चीज़ें हैं ये तो।
अरे ज़रूरत ही क्या है ये सब करने की? देख, मैंने तेरे पिता को एक आग हादसे में ही खोया था और मुझे तब से ही डर लगता है। अब मेरे लिए जीने का तू ही एक सहारा है। तुझे अगर कुछ हो जाएगा तो मैं नहीं रह पाऊंगी।
माँ, मुझे पता है कि अब भी आपके मन से वो डर नहीं गया, लेकिन ऐसा कब तक रहेगा? और ज़रूरी थोड़ी है कि जो चीज़ पिताजी के साथ वही मेरे साथ भी हो।
लेकिन तू भी तो मेरा डर समझ। मैं नहीं चाहती हूँ कि तुझे कुछ हो और अब तू कभी भी रसोई में गैस के पास नहीं जाएगी। तुझे कुछ भी काम हो तो तू मुझे बताइयो।
लेकिन
लेकिन वेकिन कुछ नहीं, मैं तेरी माँ हूँ और मैं जो बोलूँगी तुझे वही करना होगा।
सुरभि अपने माँ के जज्बात समझती है, इसलिए आगे कुछ नहीं कहती और सब मान जाती है। कुछ दिनों बाद अनीता के पति के दोस्त मोहन और उसकी पत्नी रमा मिलने के लिए अनीता के घर आते हैं। अनीता उन दोनों को देखकर बहुत खुश हो जाती है।
अरे भाई साहब, आप इतने सालों बाद, आपको मेरे घर का पता कहाँ से मिला?
अरे अरे बस भी करो, एक साथ कितने सवाल पूछोगी? आप तो वहां से घर खाली करके चली गई थी, लेकिन हम कैसे भूल जाते। अरे इतने सालों का रिश्ता है आपसे, ऐसे ही थोड़ी हम भूलते आपको।
मैं भी यहाँ आपको रोज ही याद करती रहती थी।
रहने दीजिए बहन जी, आज हम आपके घर आए हैं तो आप कह रही हैं आप हमें याद किया करती थी। अरे बहन जी, हम लोग कहीं थोड़ी चले गए थे, गए तो आप लोग थे और आप लोग हमें भूल गए।
ऐसा नहीं है भाई साहब, वो तो उस घर में रहा नहीं जा रहा था और उस समय मुझे जो ठीक लगा वो मैंने कर दिया। खैर, आप लोग बाहर ही क्यों खड़े हैं, अंदर आइए ना।
अनीता सबको अंदर लेकर जाती है। सब लोग काफी बातें करते हैं। तभी सुरभि कॉलेज से घर आती है। सुरभि को देखकर मोहन कहता है।
अरे ये सुरभि बिटिया है क्या?
जी यही है सुरभि, अब तो पढ़ाई करती है कॉलेज में। सुरभि, ये मोहन अंकल और रमा आंटी हैं, तुम्हारे पापा के बचपन के दोस्त थे मोहन भाई साहब।
नमस्ते अंकल जी, नमस्ते आंटी जी। माँ ने आपके बारे में काफ़ी बताया था मुझे।
अरे अरे हमारी बिटिया कितनी बड़ी हो गई, खूब सयानी भी हो गई है।
अब आप तो वो बात बोल भी दीजिए ना जिसके लिए हम यहाँ आए हैं।
आप किसी बात के लिए आए हैं क्या भाई साहब?
अरे बहन जी, आपको तो याद ही होगा, सुरभि के पिता और मैं बहुत अच्छे दोस्त थे। एक तरह से कहा जाए तो चड्डी बड्डी थे। इसलिए हमने बचपन में सुरभि और मेरे बेटे की शादी तय कर दी थी। याद तो होगा ना?
जी भाई साहब, मुझे याद है।
तो बस यही समझ लीजिए कि आज हम उसी बात के लिए आए हैं। सुरभि के पिता मेरे अच्छे दोस्त थे। उनके जाने के बाद हमारा दिल टूट चुका था, लेकिन उनकी आखिरी इच्छा पूरी करना हमारा फर्ज बनता है। इसलिए हम दोनों बच्चों की शादी कराना चाहते हैं। इसलिए आप लड़का मत ढूंढिएगा, हमारे बेटे से अपनी बेटी की शादी करवा दीजिए। आपको तो पता नहीं होगा, हम तो बहुत मुश्किल से आपका घर ढूंढ कर आए हैं।
लेकिन वो तो इतनी पुरानी बात है और अब तो हमारे बच्चे इतने बड़े हो गए हैं, मुझे नहीं लगता कि वो लोग अब हमारी बात में दिलचस्पी दिखाएंगे।
वो सब तो आप देखिए बहन जी, मेरा बेटा वहीं शादी करेगा जहां मैं चाहूंगा। बस मैं तो यही चाहूंगा मेरे दोस्त की आखिरी इच्छा पूरी हो जाए। बाकी आपका जो फैसला होगा उसके लिए मैं तैयार हूँ।
मैं ऐसे कैसे अपनी बेटी की शादी कर सकती हूँ? लेकिन शादी करने में बुराई भी क्या है। मोहन भाई साहब को इतने टाइम से जानती हूँ, अच्छा परिवार भी है, अच्छा घर है, मेरी बेटी का बहुत अच्छे से ख्याल रखा जाएगा वहाँ, क्या ही बुराई है। सुरभि बेटा, तुझे तो कोई परेशानी नहीं है ना?
माँ, मैं आपकी खुशी के लिए किसी से भी शादी करने को तैयार हूँ। मुझे पता है आप मेरा भला ही चाहती हो।
भाई साहब, मैं भी इतने सालों पुरानी दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलना चाहती हूँ, लेकिन भाई साहब मुझे एक बात सता रही है कि मेरी बेटी गांव में कैसे रहेगी, मतलब उसे तो आदत है ही नहीं ना।
बहन जी, आप क्यों इतनी चिंता कर रही हो? अरे हम कोई गैर थोड़े हैं, सुरभि हमारी भी बेटी है और अगर आदत नहीं है तो धीरे धीरे हो जाएगी। हम कौन सा उस पर किसी बात का दबाव डालेंगे।
अनीता मान जाती है और फिर कुछ दिनों बाद अच्छा सा मुहूर्त देखकर सुरभि की शादी करवा देते हैं। सुरभि शादी के बाद ससुराल तो आ जाती है, लेकिन सुरभि का ससुराल एक छोटे से गांव में था। गांव में आने के बाद आसपास का वातावरण देखकर सुरभि अपनी सास से कहती है।
माँ जी, ये तो पूरा गांव ही है, मुझे लगा थोड़ा बहुत तो शहर होगा, यहाँ तो ज़रूरत की चीज़ों की भी सुविधा नहीं लग रही।
हाँ बहू, यहाँ हर चीज आने में काफी समय लगता है, लेकिन यहाँ की हवा पानी सब कुछ बहुत शुद्ध है। अब तो तू यहीं रहने वाली है तो खुद ही बोलेगी कि शहर से अच्छा गांव होता है।
जी माँ जी।
चल बहू, मैं तुझे तेरी rasoi भी समझा देती हूँ। अब तो तुझे ही अपनी rasoi भी तो संभालनी है।
सुरभि को रमा rasoi में लेकर जाती है, लेकिन rasoi को देखकर सुरभि काफी ज्यादा हैरान हो जाती है, क्योंकि rasoi में चूल्हा मिट्टी का था। सुरभि ये सब देखकर खुद से कहती है।
आज तक मुझे माँ ने शहर की rasoi में तो खाना बनाने दिया, जबकि वहाँ पर इतनी सारी फैसिलिटी थी, और यहाँ तो।
यहाँ तो कुछ भी नहीं है, मुझे मिट्टी का चूल्हा जलाना तक नहीं आता।
क्या हुआ बहू, तू इतना सोच क्या रही है? बताया नहीं तूने कि तुझे अपनी ये रसोई कैसी लगी?
अच्छी है माँ जी। माँ जी मैं ऐसी रसोई आज पहली बार देख रही हूँ। पहले तो बस एक दो बार टीवी में देखा था, वो भी पुरानी पिक्चर में, लेकिन आज सच में देख रही हूँ तो पता चल रहा है कि कैसी होती है।
बहू, शायद तुझे चूल्हे पर बने खाने का स्वाद नहीं पता। अरे जो खाना चूल्हे पर बना होता है ना, वो खाने में और भी ज्यादा स्वादिष्ट बनता है और हमारी सेहत के लिए भी अच्छा होता है।
जी माँ जी।
चल बहू, आज तेरी पहली रसोई है तो तू सबके लिए कुछ अच्छा सा खाना बना ले।
रमा इतना बोलकर वहां से चली जाती है। सुरभि काफी परेशान हो जाती है।
मुझे तो कुछ भी बनाना नहीं आता और ऊपर से चूल्हा रसोई, ये तो मुझे समझ भी नहीं आ रहा है। अब मैं क्या करूँ, इन्हें बता भी नहीं सकती कि मुझे कुछ नहीं आता है। मैं एक काम करती हूँ, फ़ोन में देखती हूँ, फ़ोन में कुछ ना कुछ तो पता चलेगा ही, थोड़ा बहुत तो बना ही लूँगी।
सुरभि फोन से देखकर खाना बनाने लग जाती है। कुछ देर बाद सुरभि सूजी का हलवा, खीर, दाल चावल, रोटी सब्जी जैसे तैसे बना ही लेती है और सबको खाना देती है। रमा जैसे ही खाना खाती है तो मुंह बनाने लग जाती है।
आए हाय बहू, ये क्या बना दिया तूने? पूरे मुंह का स्वाद खराब कर दिया। खुद तो सांवली है, खाना भी खाने लायक नहीं बनाया।
माँ जी माफ़ कर दो, वो मुझे आता नहीं है खाना बनाना, ऊपर से चूल्हा रसोई थी, जैसे भी मुझसे हो पाया मैंने बना दिया। मुझे माफ़ कर दो माँ जी, मैंने सच में बहुत कोशिश की है खाना बनाने की।
अरे ये क्या कह रही हो रमा, ये खीर आहा, बहुत अच्छी बनी है। तुम इसके बारे में कैसे कुछ कह सकती हो? ए, सांवली बहू है तो क्या हुआ, गुनी तो बहुत है ना।
क्या खीर अच्छी बनी है?
और नहीं तो क्या, मैं क्या ऐसे ही खा रहा हूँ? बहुत अच्छी खीर है, मजा आ गया खाकर। तुम भी खाओ।
दिखाइए तो। अरे हाँ, ये तो सच में बहुत अच्छी लग रही है। बहू क्या बात है, सांवली बहू की चूल्हा रसोई में हर खाने का स्वाद है।
सब लोग सुरभि की चूल्हा रसोई का खाना खाकर बहुत खुश थे। उसके बाद सुरभि और भी अच्छा खाना बनाने की कोशिश करने लग जाती है।
तपस्या की नई नई शादी हुई थी। ससुराल में उसकी सास विमला और ननद माया थी, लेकिन माया बहुत ही लालची स्वभाव की औरत थी, जिसके चलते वो कभी तपस्या के पैसे चुरा लिया करती तो कभी कपड़े। इतने पर भी तपस्या कभी भी माया को कुछ नहीं कहती। ऐसे ही एक दिन अभिनव के ऑफिस जाने के बाद तपस्या अपनी सास के साथ बैठकर चाय पी रही होती है।
तभी उनके घर पास के मंदिर वाले पंडित जी आते हैं और बोलते हैं,
राम राम बिमला बहन, सब खैरियत?
राम राम पंडित जी, आइए।
प्रणाम पंडित जी।
जीती रहो बिटिया। अरे बिमला, तुमने कहा था ना माया बिटिया के लिए रिश्ता देखने को।
हाँ पंडित जी, और बताइए, मिला कोई रिश्ता हमारी लड़की के लिए?
माया बिटिया के लिए राम जी की कृपा से योग्य घर मिला है। लड़के का नाम आदर्श है, इसी शहर में अपनी माँ के साथ रहता है, प्राइवेट नौकरी करता है। इतना कमा लेता है कि बिटिया खुश रहेगी वहां।
हाँ पंडित जी, दामाद ऐसा होना चाहिए कि मेरी बेटी को कोई तकलीफ ना हो ससुराल में।
सही कहा माँ जी, दीदी का खुश रहना ज्यादा जरूरी है।
माया छुपकर ये सारी बातें सुन लेती है, जिसके बाद वो बाहर आकर बोलती है,
माँ और भाभी, मुझे ना किसी भिखारी के साथ शादी नहीं करनी, समझे? इस घर में तो मेरी जरूरतें कभी पूरी कर नहीं पाए। अब आप क्या चाहते हो, ससुराल में भी मेरा यही हाल हो, पूरी जिंदगी बस एडजस्ट ही करती रहूं।
अपनी बेटी की ऐसी बातें सुनकर विमला शर्म से सर झुका लेती है और पंडित जी से बोलती है,
जी पंडित जी, मैं आपको फोन करके बताती हूँ कि कब बुलाना है लड़के वालों को।
ठीक है बिमला बहन, चलता हूँ अभी। राम राम।
राम राम पंडित जी।
राम राम पंडित जी।
पंडित जी के जाते ही विमला अपनी बेटी से बोलती है,
ये क्या तरीका है माया बात करने का? तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा था कि पंडित जी बैठे हैं और तुम उनके सामने ऐसे बातें कर रही हो?
हाँ दीदी, हमेशा पैसे से ही थोड़ी ना जिंदगी चलती है। लड़का अमीर हो या गरीब, आपको खुश रखे यही अच्छी बात है।
माया अपनी माँ और भाभी को जवाब देती इससे पहले ही घर के गेट पर दूध वाला आता है। तपस्या दूध लेने के लिए रसोई से बर्तन लेने जाती है और तभी माया बोलती है।
अगर आप लोगों को पैसों से कोई फर्क नहीं पड़ता तो इस दूध वाले से करा दो ना मेरी शादी। देखो कितना खुश रहता है, मुझे भी खुश रख लेगा।
दूध वाला माया की बात सुनकर एक बड़ी सी स्माइल के साथ बोलता है।
वैसे मैडम जी हम शादीशुदा हैं, पर आप इतना फोर्स कर रही हैं तो आपसे भी कर लेंगे। बस ख्याल रखिएगा ज़रा हमारी पहली मेहरारू का, वो क्या है ना।
तपस्या उसे रोकते हुए बोलती है।
अरे भैया, दूध दे दिया ना, अब जाओ, वो बस मजाक कर रही थी।
अरे हम तो सीरियस हो गए थे रे बाबा। चलो मैडम का बैड लक।
देख माया, मैं कल बुला रही हूँ लड़के वालों को, और तेरी फालतू की बकवास के चक्कर में ना ये रिश्ता खराब नहीं होना चाहिए।
ठीक है माँ, पर मुझे भाभी की वो महंगी वाली साड़ी चाहिए, और हाँ वो हार भी जो आपने भाभी को शादी पर दिया था, वो भी मुझे चाहिए।
ठीक है दीदी, आप ले लेना।
इतना कहकर माया अपने कमरे में चली जाती है। उसके जाने के बाद विमला बोलती है,
बहू देख रही है ना, कहीं इसके लालच के चक्कर में ये रिश्ता भी ना चला जाए हाथ से।
अरे कुछ नहीं होगा माँ जी, आप चिंता मत करो।
विमला पंडित जी को कॉल करती है और लड़के वालों को घर बुलाती है।
शाम को अभिनव के घर आने के बाद दोनों सास बहू सारी बातें उसे बताते हैं, जिसके बाद अभिनव बोलता है,
हाँ माँ, ठीक किया, चलो मैं भी कल छुट्टी कर लूँगा।
अगले दिन सुबह तपस्या रसोई में पकवान बनाने में लग जाती है। माया अपने कमरे में अपनी भाभी की साड़ी और हार पहनकर तैयार हो रही होती है और शीशे में खुद को देखकर बोलती है।
भाभी का तो सही है, अपने घर से इतनी अच्छी अच्छी चीजें लाई हैं कि उनको तो कुछ कमी यहाँ लगती ही नहीं है।
कुछ ही देर में आदर्श अपनी माँ सीता देवी के साथ माया के घर आता है, जहां उसकी माँ और भाई दोनों उसका स्वागत करते हैं। तपस्या सबको चाय नाश्ता देती है और चाय पीने के बाद सीता बोलती है,
देखिए बहन जी, हमें किसी चीज का कोई लालच नहीं है, बस लड़की हमारा घर संभालने वाली होनी चाहिए।
जी जी, बिल्कुल समझते हैं हम आपकी बात को, हर कोई यही चाहता है।
जी आप चिंता मत करिए, मेरी ननंद बहुत ही गुणी और संस्कारी है, आपके घर को स्वर्ग बना देगी।
जी हाँ, आप बेफिक्र रहिए, मेरी बहन बहुत अच्छी है, आपके पूरे परिवार को हमेशा जोड़ के रखेगी।
सभी लोग बातें कर रहे होते हैं। तभी विमला अपनी बहू को इशारा करके अंदर जाने की कहती है। तपस्या अंदर चली जाती है, जिसके बाद वो भी अंदर जाने के लिए उठती हुई बोलती है।
जी, मैं अभी आती हूँ माया को लेकर।
विमला अंदर जाती है और वहां जाकर वो अपनी बहू से कहती है,
बहू, लड़का तो बहुत अच्छा है, लेकिन इस माया का क्या करें? इसके लालच के चक्कर में ये हर रिश्ता तोड़ देती है। मुझे तो लगता है फिर से ये यही करेगी, फिर से हमारी नाक ये नीचे कर देगी।
माँ जी ऐसा करते हैं, दीदी की जो भी डिमांड है ना उसे हम पूरा कर देते हैं। वैसे भी मेरे पिताजी का इतना बड़ा कारोबार है, मैं अपने पिताजी से कहकर दीदी की सारी डिमांड पूरी करवा दूंगी।
लेकिन बहू, ये तो गलत है ना, तू क्यों उसकी फिजूल की फरमाइशें पूरी करेगी? और तू भी तो ये सारी चीजें छोड़ के एडजस्ट कर रही है ना।
माँ जी, इस घर की बहू होने के नाते मेरा फर्ज बनता है कि मैं इस घर की इज्जत बना के रखूं, और वैसे भी अगर हमारे घर से ऐसे रिश्ते बार बार मुड़ेंगे तो हमारी तो बदनामी ही होगी ना।
अपनी माँ और भाभी की बातें माया सुन लेती है, जिसके बाद वो बोलती है,
भाभी घर की बहू होकर भी इस घर की इज्जत बचाने का सोच रही है और मैं आज तक हमेशा उसे नीलाम ही करती आई हूँ। आज भी मेरी खुशी के लिए वो अपने पापा से मेरी ज़रूरत की चीज़ें मंगवाने को तैयार हो गई, पर अब ऐसा नहीं होगा। मुझे मेरी गलती समझ आ चुकी है, इसलिए अब उसको सुधारने का वक्त आ गया है।
दोनों सास बहू माया को लेने आते हैं। बाहर माया सबके सामने आती है। लड़के और लड़की को कुछ देर अकेले बातें करने भेजा जाता है। दोनों बातें करके वापस आते हैं।
जिसके बाद वो दोनों सबको अपनी रजामंदी देते हैं और आदर्श बोलता है,
मुझे ये रिश्ता मंजूर है।
आदर्श के ऐसा कहते ही सभी लोग माया को देखने लगते हैं, जिसके बाद वो बोलती है,
मुझे भी मंजूर है।
बेटा माया, तुझे सच में ये रिश्ता मंजूर है?
हाँ माँ, मुझे भी मंजूर है। आदर्श जी बहुत अच्छे इंसान हैं, उनके साथ मैं हमेशा खुश रहूंगी।
सच में दीदी, आपने बहुत सही फैसला किया है, मैं बहुत खुश हूँ आपके लिए।
कॉन्ग्रेचुलेशन मेरे होने वाले जीजू।
आपको भी बधाई हो साले साहब।
चलिए बहन जी, अब जल्दी से मुंह मीठा करवा दीजिए।
सभी खुशी से एक दूसरे को मिठाई खिला रहे होते हैं। तभी माया अपनी माँ और भाभी के पास आकर बोलती है,
माँ, मुझे मेरी अब तक की सभी गलतियों के लिए माफ़ करना, और अब देखना मैं भी भाभी की तरह एक अच्छी बहू बनूंगी और आपको किसी भी तरह की कोई शिकायत का मौका नहीं आने दूंगी।
माया बेटा, मैं आज बहुत ज़्यादा खुश हूँ, तूने आज समझदारी से काम लिया है।
अब देखना कैसे धूमधाम से करते हैं आपकी शादी।
इसके बाद वो तीनों बाकी सभी लोगों के साथ जाकर रिश्ता जुड़ने की खुशी मनाते हैं। कुछ समय बाद माया और आदर्श की शादी बड़े धूमधाम से होती है और माया भी अपने ससुराल की जिम्मेदारियों को निभाते हुए खुशी खुशी रहने लगती है।
माँ, चाय दे दो, लेट हो रहा हूँ।
अरे चाय तो कब की रख दी मैंने टेबल पर, जल्दी पी ले, दुकान भी खोलनी है।
हाँ माँ, बस पी रहा हूँ।
चाय नाश्ता करके सोनू दुकान पे जाता है और अपनी सोनू मेकअप गैलरी को ओपन करता है, जिसके बाद वो अपने शॉप में रखे हुए प्रोडक्ट्स की साफ सफाई करता है और बाहर एवरी मेकअप प्रोडक्ट्स सेल 75% का बोर्ड लगाकर पूजा करने लगता है। तभी छवि नाम की एक लड़की उसकी दुकान पर आती है और बोलती है,
एक्सक्यूज मी, कोई है?
पहली बार में ही सोनू छवि को देखकर फिसल जाता है और एक टक देखता रहता है। तभी चुटकी बजाती हुई छवि उसे फिर से पूछती है और बोलती है,
जी आप सुन रहे हैं?
जी, क्या चाहिए आपको?
जी मुझे फाउंडेशन, लाइनर और बीबी क्रीम चाहिए।
ओके मैम, ये लीजिए, आपको ये वाला फाउंडेशन चलेगा। ये हुडा का है और ये लैक्मे का, और भी ब्रांड्स हैं मेरे पास। और आपका ये लाइनर काजल और ये आई शेडोज।
ठीक है, एक काम कीजिए, आप वो क्लिप्स भी दे दीजिए, और हाँ ये वाला जो सामान है ना ये भी डाल दीजिए, और इन सबको एक बॉक्स में डालकर गिफ्ट पैक कर दो।
ठीक है मैम, मैं अभी कर देता हूँ।
छवि की बात सुनकर सोनू उसका सारा सामान पैक कर देता है और उसे बिल देता है।
जिसे देखकर छवि बोलती है।
अरे आपने बाकी के पैसे तो लिए ही नहीं।
आपको लेस करके ही दे रहा हूँ।
इसका मतलब मैंने जो भी लिया वो बस 200 रुपए में आ गया। इतने कम पैसे में कैसे?
अरे बाहर आपने बोर्ड नहीं देखा क्या? आपको 75% सेल में से सामान दिया है, इसीलिए इतने कम पैसे चार्ज किए हैं और कुछ दिन तक यही ऑफर चलेगा।
सच्ची क्या? क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये सेल कब तक रहेगी? मैं अपने दोस्त को भी लेकर आऊंगी।
जी, ये सेल पूरे हफ्ते चलने वाली है।
वाओ, इस दुकान पर सब कुछ कितना सस्ता मिल रहा है और कितना अच्छा है। Thank you, मैं कल दोबारा से आऊंगी।
जी welcome.
छवि सामान लेकर अपने घर चली जाती है। फ्रेश होकर वो अपने रूम में बैठती है और नेल पेंट लगाते हुए खुद से बोलती है।
आज तो मजा ही आ गया, कम पैसों में इतना बढ़िया तोहफा खरीदा मैंने। शाम को शादी से आने के बाद स्नेहा को भी उस शॉप पर लेकर जाऊंगी।
शाम के 4 बज जाते हैं और छवि लहंगा पहनकर और मेकअप करके रेडी हो जाती है, जिसके बाद वो अपनी फ्रेंड की शादी में पहुंचती है। वहां जाकर वो वही मेकअप बॉक्स गिफ्ट करती है और कहती है।
यार अच्छे से अपने मैरिज लाइफ एंजॉय करना, और ये ले गिफ्ट, खोल कर देख, तुझे बड़ा पसंद आएगा।
सच में मेरे लिए लाई है तू? वाह, इतने सारे अच्छे अच्छे मेकअप प्रोडक्ट्स, thank you यार।
अरे thank you की क्या बात है, मुझे पता है कि तुम मेकअप की कितनी दीवानी है, इसीलिए तो लाई हूँ ये सब।
I know. चल अब खाना खा ले, वरना पता चले मेरी शादी में तू भूखी ही रह गई।
ठीक है तो मजे कर। रुक रुक, एक फोटो तो ले ले। अरे कैमरे वाले भैया, जरा एक फोटो तो खींचना।
छवि के इतना कहते ही कैमरे वाला दोनों की फोटो क्लिक करता है। कुछ देर शादी एंजॉय करने के बाद वो घर वापस आ जाती है। अगले दिन छवि अपनी फ्रेंड स्नेहा को बुलाती है और उसके साथ ही सोनू मेकअप गैलरी की शॉप पर पहुंचती है, जिसके बाद वहां जाकर वो बोलती है।
जी सुनिए, मेकअप की सेल अभी भी चल रही है?
जी हाँ जी।
जी वो क्या है ना कि आपकी दुकान के प्रोडक्ट्स हमें बहुत पसंद है, इसीलिए मैं दोबारा लेने आई हूँ, वो भी अपनी दोस्त के साथ।
जी ज़रूर, देख लीजिए आपको जो चाहिए।
छवि मेकअप चूज कर ही रही होती है कि अचानक से सोनू की शॉप पर 3-4 लड़कियां एक साथ आ जाती है और वो सेल देखकर उसकी शॉप से प्रोडक्ट खरीदने लगती है, जिसके बाद धक्का मुक्की में लड़कियां छवि को शॉप से बाहर कर देती है। ये देखकर छवि बोलती है।
अरे क्या बदतमीजी है ये, पहले मैं आई थी, मुझे ही सामान नहीं लेने दे रहे, क्या भीड़ मचा रखी है ये। अरे स्नेहा का चली गई, इस भीड़ में वो भी खो गई।
आधे घंटे बाद जब एक एक करके सारी लड़कियां सामान लेकर निकल जाती है, तभी स्नेहा वहां आती है और बोलती है।
अरे तू कहाँ रह गई थी? मैंने बहुत मुश्किल से सामान लिया है।
सारी की सारी लड़कियां झपट्टा मार रही थी वहां पर।
फिर क्या हुआ?
फिर क्या होगा, मैंने भी झपट्टा मारा और वो सब ले लिया जो मुझे चाहिए था।
यार हद है, मैं ही तुझे यहाँ लेकर आई और अपने लिए ही कुछ ले नहीं पाई।
कोई बात नहीं, मुझसे ले लियो।
अरे यार तुझसे लेके कब तक यूज करूंगी, अपने पास भी तो होना चाहिए ना। चल अब अंदर चलते हैं।
दोनों अंदर आती है और सोनू के पास आकर बोलती है।
जी सुनिए, वो सेल वाले मेकअप प्रोडक्ट खत्म हो गए क्या सारे?
जी आज पता नहीं इतनी भीड़ कैसे लग गई, बट don't worry, आपके लिए स्पेशल सेल डिस्काउंट है क्योंकि आप मेरी स्पेशल कस्टमर हैं। आपके पैर रखते ही मेरी शॉप काफ़ी डिमांड में आ गई है, इसीलिए आप बेफिक्र होकर कल शॉपिंग करना, आपको मैं 90% पर सारा सामान दूंगा।
Thank you मुझे स्पेशल समझने के लिए। अच्छा सुनिए, वो वैक्स का डब्बा दे दीजिए।
ऊपर रखा है ये तो, मैं चढ़ूंगा तो आप संभाल नहीं पाएंगी। ऐसा करिए आप चढ़ जाइए, मैं सीढ़ी पकड़ लेता हूँ।
छवि उसकी बात मानकर चढ़ने लगती है और सामान उतारती ही है कि उसका पैर फिसल जाता है। तभी सोनू उसे संभाल लेता है। दोनों की आंखों की नजदीकियां बढ़ती है। तभी स्नेहा खांसते हुए बोलती है।
सपने से बाहर आ जाइए दोनों।
स्नेहा की इस बात से दोनों शर्मा जाते हैं और सोनू उसे सारा सामान पैक करके दे देता है, जिसमें वो एक स्लिप पर अपना नंबर लिख के डाल देता है। घर आकर छवि सारा सामान कबर्ड में रखती है कि तभी एक स्लिप अचानक से गिरती है जिसमें सोनू का नंबर होता है। छवि उस नंबर पर कॉल करती है।
हेलो, अरे आप वही है ना शॉप वाले?
हेलो जी मैं वही हूँ, मुझे पता था आप ज़रूर कॉल करोगी। वैसे मेरा नाम सोनू है और आपका?
जी मेरा नाम छवि है। और बताइए क्या कर रहे हैं आप?
जी आपको याद, मेरा मतलब ऐसे ही बैठा हूँ।
इस तरह दोनों खूब बातें करते हैं। अगले दिन छवि उसकी शॉप पर जाती है और सोनू उसे 90% सेल में मेकअप देता है, जिसके बाद छवि पैसे दे रही होती है तो सोनू बोलता है।
ये आप क्या कर रही हैं? कोई बात नहीं, पैसे रहने दीजिए।
अरे नहीं सोनू, कैसी बातें कर रहे हैं आप? आप भी तो पैसों में ही खरीद के लाते हैं ना, फ्री में तो नहीं आता। और वैसे भी आपका सामान बहुत अच्छा है, तभी तो मैं बार बार आती हूँ लेने के लिए।
अच्छा ठीक है, लेकिन अगली बार आपसे पैसे नहीं लूँगा।
अच्छा जी, क्यों, वाइफ बनाने वाले हो?
नहीं, हाँ, नहीं, हाँ, अरे मेरा मतलब बनाने का तो इरादा है।
चलिए अब मैं चलती हूँ।
वक्त बीतता है, दोनों रात रात भर बातें करने लगते हैं, एक दूसरे के साथ मिलते हैं, घूमने जाते हैं। दोनों बहुत करीब आ जाते हैं। थोड़े समय बाद वो अपने रिश्ते के बारे में अपने घर वालों को बता देते हैं, जिसके बाद दोनों शादी तक कर लेते हैं।
धीरे धीरे छवि अपने ससुराल की जिम्मेदारियों को संभाल लेती है और साथ ही साथ सोनू की शॉप में मदद भी करती है। ऐसे ही एक दिन छवि को बैठे बैठे एक आइडिया आता है और वो सोनू से बोलती है।
सुनिए जी, हमारी मेकअप की शॉप को ना हम ऑनलाइन शॉप में बदल देंगे। उससे होगा ये कि सब लोगों को हमारी शॉप के बारे में ज़्यादा पता चलेगा और हमारी सेल और ज़्यादा होने लगेगी। कैसा लगा मेरा आइडिया?
ओके, गुड आइडिया, देर किस बात की, शुरू हो जाओ।
छवि एक वीडियो शूट करती है जिसमें उसके शॉप का एड्रेस और प्रोडक्ट्स के प्राइस बताती है। साथ ही साथ ये भी बताती है कि उसने खुद भी इन सब को यूज किया है और शॉप की फोटो डालकर FB पर अपलोड कर देती है, जिसके अगले दिन ही छवि की बनाई हुई वीडियो वायरल हो जाती है और उसके बाद काफी लोग उनकी दुकान पर आकर सामान लेने लगते हैं। धीरे धीरे सोनू की शॉप एक बहुत बड़ी मेकअप शॉप के रूप में बदल जाती है और उसके बाद उनकी आमदनी भी दुगनी हो जाती है।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।